आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये सुपर सॉफ्ट रबड़ीदार एकदम ठंडी ठंडी मलाईदार केक की रेसिपी। और इसमें कोई क्रीम नहीं है और ना ही इसे बनाने के लिए कढ़ाई, अवन, कुकर किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने इसे डायरेक्टली पैन में बनाया है और बहुत ही हेल्दी है। जो भी खाएगा ना कि आपकी तारीफ़ ही करेगा, इतनी स्वादिष्ट बन कर के तैयार होती है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बटर ले लिया है और उसे मैं यहाँ पर मेल्ट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव भी कर सकते हैं और आप चाहें तो बटर की जगह पे तेल या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है ना, केक बनाने के लिए सारी चीज़ें मेज़र करके ही लेनी है आपको। तो मैं यहाँ ले रही हूँ वन बाय फोर कप ये मेल्टेड बटर और इसे मैंने थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। एकदम गर्म गर्म बटर का इस्तेमाल मत कीजिएगा, थोड़ा सा ठंडा कर लीजिएगा। अब इसके साथ ही लेंगे हम आधा कप दही और ये फ्रेश दही है, कोई भी खट्टी वट्टी दही या फिर पुरानी दही का आपको इस्तेमाल नहीं करना है, फ्रेश दही लीजिएगा, लेकिन रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। अब मैं यहाँ ले रही हूँ ये पाउडर शुगर जिसे कि मैंने मिक्सर में चला लिया था और ये मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप। तो दही और चीनी की क्वांटिटी सेम ही रहेगी, बटर की क्वांटिटी उससे आधी रहेगी। सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से फेंट लेंगे। तो आप यहाँ पर इस तरह से हैंड विस्कर ले लें और सारी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स कर लें। आप चाहें तो जो कांटे वाला चम्मच होता है ना, उससे भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये हमारा लिक्विड बैटर बन कर के तैयार हो गया है। अब हम बनाते हैं ड्राई मिक्सचर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सारी चीज़ों को छान करके ही इस्तेमाल करेंगे। तो आपको बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा दोनों ही लग जाएगा। अगर एक इस्तेमाल करना चाहें तो वो भी मैं बताऊंगी कैसे करना है। अब यहाँ जो केक है ना, वो मैं आधा मैदा और आधा आटा मिक्स करके बना रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ आटे से बना सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ मैदे से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों ही मिक्स किया है क्योंकि ये जो केक है ना, मैंने बेक नहीं किया है, डायरेक्टली पका दिया है पैन में, इसी वजह से कि टेस्ट बहुत ही बढ़िया है, बिल्कुल पता ना चले कि ये आटे की केक है। अब केक हमारा अच्छा फूला फूला सॉफ्ट बने, इसके लिए बेकिंग पाउडर ऐड करना ज़रूरी है। वन टीस्पून मैंने बराबर करके बेकिंग पाउडर ऐड किया है और one by four teaspoon baking soda, दोनों अलग है, दोनों ही ऐड कीजिएगा अगर हो तो, नहीं हो तो आप सिर्फ एक भी ऐड कर सकते हैं। बेकिंग पाउडर वन टीस्पून ऐड कर लीजिएगा तो भी चलेगा, और अगर सिर्फ बेकिंग सोडा ऐड करना चाहते हो ना तो हाफ टी स्पून ऐड कीजिएगा। सारी ड्राई Ingredients को मैंने यहाँ पर मिक्स कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा जो लिक्विड वाला बैटर था ना, उसमें हम ऐड करेंगे। थोड़ा क्या, दो बेसिस में मैंने इसे ऐड किया है और इसे एक ही डायरेक्शन में इस तरह से कट एंड फोल्ड के मेथड से इसे मिक्स करते जाएंगे। और हाँ, अगर आप केक को सिर्फ आटे से बनाना चाहते हैं ना, तो एक दो टेबल स्पून इसमें मिल्क पाउडर ज़रूर से ऐड कीजिएगा, उससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और पता नहीं चलता है कि हमने आटे का केक इस्तेमाल किया है।
अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दूध। नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे दूध लीजिएगा। पहले मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ। तो मुझे यहाँ पर बैटर बनाने में आधा कप और दो टेबल स्पून दूध का इस्तेमाल मैंने किया था। बाद में मैंने मतलब नाप के नहीं किया था, आधा कप तो ले लिया था मैंने, बाद में मैंने दो टेबल स्पून के करीब यहाँ पर दूध और ऐड किया है। तो जो बैटर है ना, बहुत ज़्यादा पतला मत कीजिएगा या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी मत रखिएगा। यहाँ फ्लेवर के लिए मैंने यूज़ किया है हरी इलायची का पाउडर। आप चाहें तो कोई एसेंस वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं एकदम रबड़ीदार केक बना रही हूँ तो उसमें हरी इलायची का पाउडर का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। बैटर तैयार हो गया है और केक को मैं डायरेक्टली पैन में बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर पैन ले लिया अपना नॉर्मल स्टील वाला पैन। अगर आपके पास नॉन स्टिक हो तो उसमें भी बना सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई पैन नहीं हो, आप चाहें तो इसमें भी बना सकते हैं, जिसमें आप चाय बनाते हैं ना उसमें भी बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पैन नहीं हो तो नॉर्मल किसी कटोरे में या टीन में बैटर को ऐड कर दीजिएगा, फिर कुकर या फिर कढ़ाई में बेक कर लीजिएगा। सारा बैटर यहाँ पर मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है पैन में, थोड़ा सा मैंने इसे इवन कर दिया है और इसे डायरेक्टली हम गैस पर नहीं रखेंगे, तवे पे रखेंगे। तवे को मैंने दो तीन मिनट तक के लिए गर्म कर लिया था और फ्लेम को एकदम लो रखना है आपको, बिल्कुल भी हाई मीडियम ऐसा कुछ नहीं करना है और छोटे वाले बर्नर में रखना है। मतलब गैस में जनरली दो तीन तरह के बर्नर होते हैं ना, मीडियम स्मॉल, तो आपको स्मॉल बर्नर में से पकाना है एकदम लो फ्लेम पर। और मैं अगर बताऊँ ना टाइम, तो मुझे ना टोटल सत्ताईस मिनट लग गए थे केक को पकाने में, तो एक दो मिनट ऊपर नीचे होगा, आप देख लीजिएगा टूथपिक से। अब हम बनाएंगे इसकी रबड़ी। तो मैंने यहाँ पर एक लीटर फुल फैट दूध लिया है। तो इतनी रबड़ी का इस्तेमाल नहीं होगा, <laughs> लेकिन मैं थोड़ी ज़्यादा ही बना रही हूँ क्योंकि रबड़ी आशीष को बहुत ज़्यादा पसंद है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा केसर, इससे फ्लेवर और जो कलर है ना रबड़ी का बहुत ही बढ़िया आता है। और यहाँ पर रबड़ी बनाने में आपको पंद्रह मिनट तो लग ही जाएंगे। और अगर आप इतने लंबे प्रोसेस वाली रबड़ी नहीं बनाना चाहते हैं तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ एक मिल्क शेक प्रीमिक्स की रेसिपी शेयर की थी। अगर आपने वो बनाई हो ना तो आप क्या कीजिएगा ना, या फिर आप उस रेसिपी को देख भी सकते हैं। हाफ लीटर दूध ले लीजिएगा और उसमें दो तीन चम्मच वो पाउडर ऐड कर दीजिएगा, आपकी रबड़ी बन करके तैयार हो जाएगी। इधर केक को बेक होते हुए टोटल सत्ताईस मिनट हो चुके थे और केक बहुत ही अच्छे से फूल गया था। मैं यहाँ पर टूथपिक डाल के चेक कर रही हूँ, देखिए केक में बिल्कुल भी लग नहीं रहा है, मतलब बैटर बिल्कुल भी लग नहीं रहा है, मतलब केक हमारा बिल्कुल बन करके तैयार हो गया। मैं इधर नीचे से भी आपको दिखाती हूँ कि केक नीचे से बहुत ही अच्छे से कलर आया है, नहीं तो कई बार क्या होता है ना, नीचे से केक जल जाता है। आप देख सकते हैं केक बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है, बिल्कुल भी जला नहीं है, कलर एकदम परफेक्ट आया है केक का और बहुत ही सॉफ्ट बनी थी केक। आपको छूने से ही पता चल रहा होगा कि बहुत ही अच्छी सॉफ्ट केक हमारी जालीदार केक बन करके तैयार हुई है। देखिए मैं ना मतलब पैन में ही रबड़ी को ऐड करूँगी, इसीलिए मैंने इसे वापस से पैन में ट्रांसफ़र कर दिया है। आप चाहें तो ना इसे ऐसे ही खा सकते हैं, रबड़ी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्या होता है ना, केक को थोड़ा सा और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए आपको इसमें थोड़ी सी आइसिंग करनी होगी, या फिर मेरी तरह यहाँ पर आप रबड़ी बना के ऐड कर सकते हैं। रबड़ी को मैंने आधा सुखा लिया है और अच्छी खासी ये गाढ़ी हो गई है, तो मैंने इसमें वन बाय फोर कप चीनी ऐड की है और हाफ़ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर, और फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। देखिए रबड़ी हमारी बन कर के तैयार हो गई है। थोड़ी देर रखेंगे ना तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए मैंने इसे और गाढ़ा नहीं किया है। और रबड़ी को ना मैं यहाँ पर रख दे रही हूँ थोड़ी देर के लिए फ्रिज में, ताकि थोड़ी सी ठंडी हो जाए। मैं इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करूँगी क्योंकि अभी को थोड़ी सी सर्दी है, तो मैंने ज़्यादा देर नहीं रखा, सिर्फ पंद्रह मिनट तक के लिए ही रखा है। यहाँ पर थोड़े से केक में होल्स कर देंगे ताकि रबड़ी अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। और जितनी पसंद हो आपको रबड़ी, आप उस अकॉर्डिंग इसमें रबड़ी ऐड कर दें। ऊपर से ड्राई फ्रूट से यहाँ पर केक को गार्निश करें और भी अच्छे लुक के लिए। मैंने ना यहाँ पर थोड़े से रोज़ पेटल्स है ना, उसे ड्राई करके ऊपर से ऐड किया है, बहुत ही बढ़िया लगते हैं देखने में। और अभी ईद भी है ना, तो आप इसे ट्राई कीजिएगा। और एक बात प्लीज़, अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आपके कमेंट से, लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। देख सकते हैं केक बहुत ही सॉफ्ट, एकदम मेल्ट एंड माउथ केक बन कर के तैयार हुआ था। और अगर आप इस केक को ट्राई कीजिएगा ना तो मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये केक कैसी लगी। वैसे बहुत टेस्टी थी, मतलब आपको रसमलाई का टेस्ट आएगा, केक का टेस्ट आएगा, रबड़ी का टेस्ट आएगा, मतलब ऑल इन वन रेसिपी है। तो ट्राई करना तो बनता है घर पर। और अभी गर्मियाँ शुरू हो रही है ना, मतलब आ ही गई है ऑलमोस्ट, तो कुछ ठंडा ठंडा मीठा खाने का मन करता है, तो आप इस तरह से बनाइए, इंजॉय कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।